अलो इस्टूदेंस वेलकप टू दे चैनल इंग्लिश विदंस मैं हूं अज हम पढ़ेंगे आपकी क्लास 12 का एक शॉर्ट कॉम्पोजिशन में टॉपिक दे रखा वैं इन्विटेशन क्या है है इंविटेशन ना मंत्राइण भाली इन्विटेशन शामजना पहले टोफिक और अपन एकशामपल पर तो होता अगला बंद कोई भी कियी सब अपने को invite करता है ठीक है invite करता है फिर आपको जाना है यह नहीं जाना कि यह आप confirm करते हैं उसको ठीक है कि हम आ रहे हैं नहीं आ रहे हैं तो वह confirm कैसे होता है इसका फुल नेम है invitation and reply अगले हैं अब हम उसका reply समझ आ रही है कि हम आ रहे हैं नहीं आ रहे हैं तो आपके topic दे रखा है invitation अब देखना invitation फॉर्मल भी आता है और मिटेशन इन फॉर्मल विटेशन इनफॉर्मल भी आता है और फॉर्मल इनविटेशन आता है मतलब जो भी अपने जैसे फॉर्मल इनवाइट कर दिया किसी को को अपना जानकार ठीक है उसको इन्वाइट कर लिया हमने फॉर्मल और इन्फॉर्मल के बहुत ही जैसे लेटर्स में होता है ना बहुत ही जो दिल के खरीब एक चीज सुना ना इस और डिक्लाइन के में कि आप स्विकार कर लिया आपने कि हम इन्वाइट आपने इन्वाइट कर रहा है हमें और हमने एक्सेप्ट कर लिया वही कि हम आ रहे हैं तो आपको उसका रिप्लाई उस इन्विटिशन का रिप्लाई आपको आप आपको देना पड़ेगा ठीक है तो असेप्ट कर लिया त सिसी अब श्रूम उनविटेशन में यही चीज़ ऑर शाब और टिकलाइन कि भाइक आप को सैप्त कर रहा है तो आप उसका इन फार्मल वे में एसेप्ट करो अब इन फॉर्मल वे क्या हुआ इन फॉर्मल वे अपने को एक परीटर्न है उसके according उसको इन अब जैसे किसी ने आपको किसी ने वही अपने को क्या मेरिज के लिए अपने को बुला लिया है ठीक है और और वह इन फॉर्मल इंविटेशन है तो अपने को असेप्ट हो की हाम जाएंगे तो उसको अब इन अब उसको क्या करना अपने को रिप्लाई देन है तो अपने इन्फॉर्मल वे में एसप्ट किया है तो इनफॉर्मल वे में हम उससे इनफॉर्मल वे में ही एसेप्ट का रिप्लाई करेंगे और उसलमन में आन्ET चोटी सी बेसिक चीज küçük क्या कहना चाहता है क्या पॉर्मल इंवीटेशन और इन अगर आपको काम है तो आप उसे फॉर्मल वे में ही डिकलाइन उसे रिफ्यूजिंग का रिप्लाइ कर देजिए कि वहीं इस कारण वर्स हम नहीं आप रहे हैं अभी एग्जाम्पल से आप और समझेंगे घबराई नहीं अभी और समझेंगे ठीक है इनफॉर्मल वे में आपको कह देगा ठीक है आपको क्यूशन में डारेक्ट हो गए चीज की रिप्लाइ इनफॉर्मल वे में इनवीटेशन को रिप्लाइ कीजिए तो इनफॉर्मल वे में आप रिप्लाइ दीजिए गा उसको और इनफॉर्मल में अगर आप है और आपको न और फॉर्मल वेका तो अब हम वह पैटर्ण डिसकस करते हैं जिससे आपको मैं एक्जाम्पल्स करवाँगा जिससे आप कन्फूस नहों कर आपको इस जो इन्विटेशन वाला टॉपिक यह समझ आजाएगा ठीक है तो अब हम आते हैं अपने एक्जाम्पल्स पर हां तो चलिए मैं आपके सामने एक एक्जाम्पल पेश कर रहा हूं जैसे क्विश्ण है यू आर अजे सुनीता ठीक है ऑबलीग है लड़का है तो अजजग या सुनीता यू एव रिसीवडान इन्विटेशन फ्रॉम यह फ्रेंड गोपाल ठीक है urgent work so you are unable to attend it write an informal reply मैंने क्या का था आपको invitation है उसमें formal और informal reply करना invitation आपने बास मगर अपने को reply करना उस बंदे को connect करना बात को तो उस reply करने का वे कौन सा हो सकता formal reply करने का वे कौन सा हो सकता है देखो formal और informal ठीक है तो अब उसमें भी क्या आपने accept कर रहे हैं या refuse कर रहे हैं decline कर रहे हैं आप सुनना देखो but as you as you have an urgent work so you are unable to attend it मगर आप देखो आपके वो urgent work है तो आप अनेबल हो जाने के लिए smr so write an informal reply देखो informal अब आगले मैंने question कर दिया है अगर यहां पर formal reply आता तो अपना यह नहीं आता भी पैटन समझाओंगा मैं आपको अगले ने बोला informal रूप में informal वे में आप उसे decline कीजिए decline informal पैटन रखिए और उसे मना करें कि इस कारण से मैं आ नहीं पाऊंगा तो मैंने देखो एक तरफ तो कर दिया एक तरफ क्यूशन तो decline का ना तो देखो राइट एन इन फॉर्मल रिप्लाइट टू असेप्ट एक मैं लिख देता हूं यह असेप्ट यह कुश्चन रहने देना अब एक बार देखो इन decline में चलेगा अब असेप्ट का समझते हैं अब इस समझ गया तो अब आते हैं एक बार पैटन पर पैटन क्या है बेटा देखो आपको शुरुआत की जो थ्री लाइन सना आपकी नोट बुक है इसे नोट बुक की लाइन उसके स्टार्टिंग में आपक कोई भी ओके फिर आप अपना आप किस जखे रहते हैं जैसे वैशाली नगर जैपूर तो त्री लाइन में आपका या गया एक लाइन जासे लाइन होती है आपकी नोट बुक में इसको छोड़कर डेट आएगी एक लाइन छोड़िएगा फिर आप लिखना क्या है देखो यू आर अपन तो अपने को बुलाए किसने है फ्रॉम योवर इन्वीटेशन किसकी तरफ साय इन्वीटेशन फ्रॉम यूर फ्रेंड गोपाल तो अबन उसको रिप्लाई कर रहे है डियर गोपाल आप डियर भी लिख सकते हैं या फिर अगले बंदे का नाम मेंशन है तो नाम भी लिख सकते हैं ठीक है तो डियर गोपाल आई अब सुनना मेसिज देख यह फॉर्मेट समझा गया इन्फॉर्मल जब इन्फॉर्मल आपको बोल दे कि इन्फॉर्मल रिप्लाई करिए उसका अगले ने आपको इन्वीटेशन दे दिया बड़्डे पाट्टी माने का अब वह क्यूसें में आपको डालेगा इसन में देगा आपको इसका फॉर्मल रिप्लाई करना या फिर इन्फॉर्मल रिप्लाई करना तो अभी अपन क्या पढ़ रहे हैं अभी पढ़ रहे हम इन्फॉर्मल रिप्लाई इन्फॉर्मल रिप्लाई और इन्फॉर्मल मे अपना एड्रेस होता है शुरू-शुरू में फिर देट होती है ठीक है वह वाली चीज तो आपको इनफॉर्मल का पैटन ध्यान होना चाहिए इनफॉर्मल बोलते ही लेटर वाली चीज दिमाग में लिया अब क्या इनफॉर्मल आगे तो आपको शुरुआत में अपनी तो जैपूर तो फिर आपकी डेट आजएगी एक लाइन चोड़के फिर आप लिखोगी जिसने बन देने आपको इनवाइट कर डियर गोपाई अब मेसिज पर आते हैं अपने अपने इतना लिखने के बहुत सिंपल बहुत इसी है रिपलाई करना तो बस पैटन ध्यान हो चाहिए पैटन ध्यान होगा ना इनफॉर्मल है तो आपको लेटर हो आप पहले मेरेको एड्रेस लिखना मेरा फिर एक लाइन चोड़के लिखनी है मेरी फिर एक लाइन चोड़कर मुझे लिख दूँ या फिर अगले बन्दे का ना मेंस ने तो फिर आप आते हैं टॉप आभा था एक है डिटरोयेशा के टुजल सब्सक्राइब करें तो भी में है टो जोजोओं है परव्डेपार्टीında ृप्लाइब वीविटेशन कि यस द्यान से देखें को राइट ए इंफॉर्मल रिप्लाइ worked in करें तो कर रहे हैं तो सब्सक्राइब करें थे कर दिक हम उसको अब आपकी जहां पर रहते हूं वह थीक है फिर आपकी डेट फिर आप डियर गोपाल अब सुना I thank you very much समझा रहा है न आपको अच्छे से connect रहना confusion नहीं है I thank you very much for inviting me on the occasion of your birthday party on पितारिक लगा दो 10th October at your residence ठीक है I thank you very much for inviting me on the occasion of your birthday party date लगा दो आव उसके घर पे हाँ ठीक है ना I accept the right and informal reply to accept the invitation invitation I accept the invitation from the bottom of my heart मुझे जो आपने आमंत्रन दिया है अपने birthday party में आने का मैं जरूर आऊंगा I accept the invitation from the bottom of my heart I will come and enjoy the party मां आऊंगा और enjoy भी करूंगा party को my best wishes are always with you and your family my best wishes are with you always with you and your family और यहां आप लिखना योवर्स योवर्स सिर्फ योवर्स और अगर आप कई confusion रहता है अगर आगे कुछ नहीं लगांगे तो आप sincerely लगा सकते हैं या फिर आप योवर्स लिखके भी काम चला सकते हैं काम चलाना मतलब कोई नमबर नहीं कटेंगे योवर्स लिख योवर्स अजे कौन है यूवर अजे ठीक है लड़के हैं आपन तो अजे लड़की हैं तो सुन कि योवर्स अजे कोई जरूरी नहीं है जरुरत नहीं है इनफोर्मल रिप्लाइश समझा अब हम क्या इनविटेशन आ चुक है हमारे पास अब हम उसका इनफोर्मल रिप्लाइब दे रहें अंगले को कि हम आ रहे हैं या नहीं आ रहे तो क्यूशन में देजेंगा या दियर गोपाल जो भी बंदे का नाम है वो या फिर नहीं है तो ठीक दियर फिर बीच में मैसिज आजेगा थैंक यू वेरी मच्छ फोर इन्वाइटिंग में ऑन दे ओकेशन आफ यूर बढ़्डे पार्टी एट यूर रेजिस्टेंस आइसेप्ट दे इन्वेटर्शन अब आते हैं अपन सब्सक्राइब कि भई अपने को कोई अर्जेंत वर्क है इसा सकते तो अब क्या करेंगे देऊकju tooth for the channel करो दिक्लाइन करो पै zouden पर पॉbn यहीं रहेगा बस जो बादा सब्जेक्ट मतलuve िंच में लोडा सब्सक्राइब को पर लाइण और कुछ नहीं है को right in informal reply to decline your invitation to decline the invitation समझ भी सब्सक्राइब क्या कहना चाहरा हूं मैं कि देखो अगले ने बुलाए मगर अपने कोई बहुत अर्जेंट वरक है मगर इसलिए अपने नहीं जा सकते तो राइट एंफॉर्मल आगे ना इनफॉर्मल तो अब आपको इनफॉर्मल दिमाग में आती क्या हां लेटर वाला पैटर रहेगा पहले अ आपको अच्छे से समाझ आ रहे है तो अब देखो वही चीज़ एड्रेस डेट डियर गोपाल अब आप आई थैंक यू वेरी मच फोर इनवाइटिंग मी तो अटेंग दियोर बर्देश पार्टी बट अनफॉर्टुनेटली दू अनवाइडेबल अन अर्जेंट वर्क् बहुत ही कुछ अर्जेंट वर्क्स है जिनने मैं नकार नहीं सकता ठीक है और नहीं कर सकता आई विल नौट अबल टू अटेंड इती लो रिप्लाई करना है रिप्लाई पैटर्न ध्यान रखना है रिप्लाई आप मुझे विश्वास है आप 12th क्लास में है तो आप ही मैस अगले ने अपने को बड़े पाटी में बुलाई तो अगर आपको क्यूशन मारा कि अशेप्ट इस इन राइट एन इन फॉर्मल रिप्लाई टू असेप्ट दा इन विटेशन ठीक है तो आप असेप्ट करोगे क्यूशन समझना है में चीज असेज असेज असमझना और इ को क्रिशन में में कर देगा कि इन फॉर्मल रिप्लाई करो और आपको कोई काम है इसले आप डिक्लाइन कर जो से और नहीं और आप समझ गए ना वह वाली चीज है तो आई थैंक यू वरी मच्छ फॉर इंवाइटिं मी तो अटेंड यूर बिर्दे पार्टी आई बट अ सम अन अवाइडेबल अन अर्जेंट वर्क्स आई विल नॉट बी अबल तो कम अटेंड इट ओके टो अटेंड इट आई कोंगरू चुले तो यू ओन यूवर बर्डे प्लीज असेप्टे स्मॉल गिफ्ट देट आई एम सेंडिंग तो यूवर्डे गिफ्ट यूवर्स अजे लड़की है तो यूवर्स सुनीता क्लियर हो गया एक बार रिपीट और करता हूं फिर क्लियर अराम से देखो क्यूशन आख बोल दिया अपने को क्यूशन अपने पास इन्विटेशन आया अपने फ्रेंड से गोपाल से अगले अपने को अपने बड़्डे पार्ट लेडर वाला प्याइतर्न पहले डो हम धूशन घ्रदेट वैडें फ्र मैं डीयर के यह भी करना है कि हम जा रहे हैं ल हम नहीं यह हॉर्ड की हम नहीं आए है तो समझा गई आ को बीच में मेंसीज है सहाण का जवाब देना उसमें जाधा कुछ कोई लिखना नहीं और अगया तो बिल्कुल कम एग आपन अपने देंगे एक रिजन देना जरूरी है कि भरन तो विए को बड़े बाटी बाप के दोस्त ने बुला है मगर आप कोई इंपोटेंट काम आपको तो आप नहीं जा सकते तो डिकलाइन करना और डिकलाइन आप कर दोगे समझ आगए आपको बात पैटन होई रहेगा बीच का जो मेसिज है कि इतना इतना को इंपोटेंट काम है मेरे को वो जरूर ही करना पड़ेगा इस कारण से मैं नहीं आपाऊंगो यह लो और यह फिर ऐसा जगा राइट एन इंफॉर्मल रिप्लाइट तू असेप्ट कर लिए आपका इंविटेशन में आऊंगा जरूर समझ आ गई आपको यह करवाया है क्या इनविटेशन ठीक है इनविटेशन करवाया है और इनविटेशन में क्या करवाया है इनफॉर्मल रिप्लाइट करवाया है अगले का अगले अगले का अपने पास इनविटेशन आ गया अब अपने को उसको इनफॉर्मल रिप्लाइट करना इनफॉर्मल और में इनफॉर करवा दिया कि हमें सिका रहा वह आपका और मैंने आपको डिकलाइन का भी करवा दिया कि हाँ जरूर अगर यह टो नहीं जाओ और अगर काम है तो तो क्यूशन में में सना आएगा टेंशन की बात नहीं है बस पैटन द्यान को वह यह पैटन द्यान रखना इनफॉर्मल पहले एड्रेस एक लाइन चोड़के देट एक लाइन चोड़के माई डियर जो भी फ्रेंड का नाम हो ठीक है या फिर माई डियर ओके भी इच में आपका मैसिज और एक लाइन चोड़के नीचे योवर्स भी इनफ है अगर लगाना चाहो तो इनिशरली अजे अपना नाम समझदार होई तो कितना समझानने के लिए आपको इतना जोड़े रहा हूं इतनी जरह से दो ही चीज बताई आप अपने फॉर्मल पॉर्मल रिप्लाइं बाकि है इन फॉर्मल में पैटन समझना इन फॉर्मल में मैंने आपको असेफ्ट भी बता दिया अब हम करेंगे ऐस जुक्लाइन इन्विटेशन एक फॉर्मल रिप्लाइ करना कि लेको तो इन्फॉर्मल का तो पैटन ध्यान होगे अब आपको आप करते हैं फॉर्मल रिप्लाइए ओके तो बने रहे है वीडियो के साथ और यू है रिचीव डैन इन्विटेशन लेटर फ्रॉम द स्कूल एन्वल फंक्शन ठीक है ना और 10 अक्टूबर एट 3 पीम दिस्ट्रिक कलेक्टर विल बीड़ चीफ गैस्ट फॉर्मेल फॉर्मल पूख रहा तो दिमाग में आ जाना चाहिए लेट वाला पहते हैं पहले देट फिर मैं योवर ठीक है तो आप वार्माल में योवर्म में कुछ चीज़े बता दूँ आपको एट परसंट का यूज़ होगा वो भी बताता हूं आपको जैसे अपने कोई नाम नहीं दी है न आपना कर लो कि मिश्टर प्रदीप सर्मा हो और भी चुरह ठीक है है आपका नाम प्रदीप सर्मा है तो अब आपको इसको तो आपको नाम से पहले मिश्टर फिर परदीप सर्मा थैंक्स टू फिर यह जो अपने को इन्वाइट कर रहे हैं उनका नाम को आपका नाम आता है तो बहुत अच्छी बात है तो नाम को आपको फर्स्ट फर्स्ट आफ लिखना है स्टाइटिंग में ही आपको अपना नाम लिख देना ठीस करने थैंक्स जीन्हें आपको इन्वाइट कराuten्ट थ्प्र मिंश्टर प्रदीफ शरमा थैंक्स टू थू दे प्रिश्प श्टाफ स्टाफ औवत्शिंट सीनियर से कन्रेश् initiated for their kind invitation to attend the annual function of their school on 10th October at 3 p.m. ठीक है Mr. Pradip Sharma है अपन अब सुनना हागे सुनना He has अब आप सोचो गयार अपन लिख रहे हैं तो I आना चाहिए ना I have great pleasure in accepting the invitation तो he क्यों आ रहा है देखो मैंने आपको कह जिए third person का यूज होगा चाहिए आप खुद ही लिख रहे हैं हो आप आए मत लगा ना third person का यूज होगा He, she, his, her, they third person होते हैं ना उनका तो जैसे आप यहां पर प्रदीप शर्म है यहां पर सोचो कोई सीमा होती तो Mr. Seema thanks to the principal ठीक है ना वो आजाएगा सारी चीज फोट देर काइंड invitation to attend the annual function ठीक है she has Seema नहीं आएगा ना आई आएगा आई नहीं आएगा उसमें तो formal reply में तो आई है ठीक है ना I kindly accept your invitation और इसमें नहीं है इसमें आपको इन फॉर्मल आते ही ध्यान रखना कि पहले तो खुद का नाम मिश्टर जो भी खुद का नाम है फिर थैंक्स करना अगले को फिर किस लिए occasion पर बुलाया उसमें फिर लिखना है यह जैसे आप लड़के तो ही लिखोगे लड़की तो शी लिखेंगी ठीक है और उसका यह उसकी का सेंस आ रहा है तो वीज आएगा ठीक है ना ऐसे तो इस इन शुरी ही आपको किसी ने इविटेशन दे दिया अब उसको फॉर्मल वे में फॉर्मल रिप्लाई करना आपको और असेप्ट है आपको तो इस तरह से करो गया एक बार फिर रिपीट कर देता हूं मिश्टर प्रदीर शर्मा आपका खुद का नाम आएगा फिर आपको थैंक्स करना अगले को जिननों ने बेजा फिर उकेशन की इस अपकेशन पर फिर आपको करना ना असेप्ट ही आज ग्रेट प्लीजर इन असेप्टिंग डाइन इन्विटेशन तो अब आई वी मतलगा न वहीं आपना इन्विटेशन पूरा हुआ तो आप इसे कवर कर दिजेगा इस तरह से अच्छे से कवर कर दीजेगा इन फॉर्मल में थोड़ा से कवर करना बूर्ड पर भूल गया था आपको बता दिया इन फॉर्मल में भी आपका जो रिप्लाई पूरा उत जाए कवर कर देना ऐसे विद्ध हेल्प ऑफ इसके अब जैसे ठीक है इसी तरह अपने पास अब पने को पत निया अपने आप जैसे बहुत और पने करना करना भी को मतलब कोई किसी कारण वर्स हम उस उसका डाओंब और को सटेकर पूरा सेम अधिया थेखिणि ऑसे पूरा यस Im इसे for their kind invitation to attend the annual function of their school on data जेगी तो बट नीचे जो लाइन उसमें आपको कारण देना है अपना की इस कारण वर्स मैं नहीं आपा हूंगा जाए आपकी हैल से रिलेटेड हो कुछ भी हो कि या फिर आपको बहुत इंपोर्टेंट वर्क हो आ जाना है तो वाला तो बट रिग्रे की सिंजियर थैंक्स for the invitation समझागी ही की वाली चीज़ कॉंसेट बता देना आपको ही आयेगा वही तो वह सेम तो नीचे वाली लाइन में आपको तो बस क्या करना नीचे वाली लाइन में आपको रिजन देना कि इस कारण वर्स में आनी पाऊंगा और आई मत लगाना फॉर्मल में आई मत लगाना ही अपना जो थाइड परसन है इस बाद परसन का उसकरना समझा कि इन फॉर्मल रिप्लाई बता दिये हैं मैंने आपको इसे कवर करना है ठीक है सो मैं होप करता हूं आपको दोनों जो इन्विटेशन है उनका रिप्लाई करना आ गया होगा ठीक है बस पैटन ध्यान रखना इन फॉर्मल में ध्यान रखना लेटर के टाइप से होता है और एसेप्ट और डिक्लाइन आप अराम से कर दोगे लें अच्छे से लेंग्वेज में अच्छे एप्ट कीजिए और फिर थाइड पर्सन का उसकी जे और एंड में जो दोनों इन्फॉर्मल भी हो और फॉर्मल दोनों जो भी आप इन्विटेशन का रिप्लाई कर रहे हैं उन्हें विद दे हैल्प आफ इसकेल आप उन्हें कवर कर दिए जिस तरह ऐसे कवर हैं इसी तरह आप उन्हें कवर कर दिए चाहिए इन्फॉर्मल हो चाहिए फॉर्मल हो ओके तो होप करता हूं आपको दोनों जो आपके जो हैं इन्विटेशन और रिप्लाईज समझ आ गए होंगे ठीक है फिर भी अगर आपको कोई डाउट हो अगले इतना इफेक्टिव बनाना अच्छा खुला खुला लिखना जिसे अगले पर इंप्रेशन जमें और आप सुनना ध्यान से कि आपको करवा दिया है अग्जांपल मैंने अगर फिर भी आपको कोई डाउट हो यू कैन मैसेज में डिस्क्रिप्शन में में मेरे लिंक अगर प्लेश्ट के आप पूरी क्लाश 12th आप वहां से पढ़ सकते हैं और आप चैनल पर नहीं नए हैं तो जरूर इससे लाइक करें अपने 12 के जो और साथ ही है उनके साथ शेयर करें इस चैनल को ठीक है और नए हैं सस्क्राइब करें और इंग्लिस रिलेटेड इन फ्यूचर आपको बढ़िया से बढ़िया कॉंटेंट इस चैनल पर मिलते रहेंगे ओके तो कोई भी ड टेक्स्ट बुक्स के कुछिशन आंसर वो भी आपको मिल जाएंगे ओके फिर मैं आपसे मिलूँगा अपने 12 के नए टोपिक के साथ कोई भी डाउट और यू कैन मैसिज मी फिर मिलता हूं आपसे क्लास 12 के एक नए टोपिक के साथ बने रही है मेरे साथ थैंक्यू वेरी म सबस्ट आपसे क्वklich है